आज हमने बनाई है आम की खट्टी और मीठी चट्नी ये बनाना बहुत ही आसान है इसे कुछ लोग आम की लोंजी भी बोलते हैं तो इसकी वीडियो आज आपके साथ में शेयर करूंगे इसे बनाना बहुत ही आसान है इसे घर पर किस तरह से बना सकते हैं ये बहुत ही ज़् पसंद आती है, इसको बना कर आप 15 दिलों के लिए फ्रीज में भी रख सकते हैं, रोटी के साथ, दाल के साथ, किसी के साथ भी सिखनाय खाएं, बहुत जादा यम्मी और टेस्टी लगती है, आप देख सकते हैं किती बढ़िया और किती परफेक्टर देखकर यूमे पानी आ कुछ लोग बोलते हैं आम की लूंजी, तो वो घड़ पर किस तरह से बना सकते हैं, मिंटों में बन जाती है, बनाना बहुत ही असान है, वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप नई है, तो प्लीज मेरे चैनल को स्कूर्स जूरू कर ले, वीडियो अगर अच्छी आम है, तो मैं आम का यूज करूँगी, तो आम को मैंने पहले अच्छी से वोश कर लिया है, अब पिल्लर से इसकी जो है, सारी स्किन हम निकाल देंगे, अचार में हम इसकी छिलक का यूज करते हैं, लेकिन जब इस तरह की चटने बनाते हैं, तो उसमें इसकी स्किन को हम च्छिल लूँगी यह मैंने दोने आम अच्छे से छिल लिए हैं और यह वोश भी पहले से किया हूँ है तब इसके हम पीसिस कट करेंगे तो यहाँ पर मैं एक चोपिंग गोर्ड लिया है उसके उपर एक के चोटे चोटे पीसिस कट करेंगे आप अपने मर्जी से जिस तरह यहाँ पर करेंगे हैं तो यह वोश पर लियू क Unsब लें जबनाने के लिए तब मैंने पैन में डाल देंगे और एंड यहां पर मैंने दो चम्मजों और यूज किया है इसमें ज्यादा ज़ए नहीं लगता है तो थोड़ा सा गरम अने ज़ते हैं तेल गरम हो गया है तो यहां पर थोड़े से मसाले डाल रहे हैं यह मैंने लिए है आदा चमच अजवायन आदा चमच मित्थी दाना एक चमच लिए हमेने सॉंफ सोड़ी सी जादा यूज़ करेंगे क्योंकि इसमें प्लेवर सॉंफ का बहुत ही बढ़ी आता है आदा चमच प्लेवर बहुत ही बढ़ी आता है तो सॉंफ थोड़ी सी ज्यादा ही यूज़ करें थोड़ा सब्सक्राइब करते हैं यहां पर मैं दो आम यूज़ किये हैं मैंने 500 ग्राम की फ्रीव है मेरे आम्त उस हिसाबते ही मैंने आपको मसाले जो हैं बताए हैं इसमीं ज्यादा म तो मसालों में अच्छी सी खुश्बू आने लगी है ग्यास का फ्लेम मैंने लो ही रखा है लो फ्लेम पर मसाले जो हैं अच्छे से भून जाते हैं और स्मेल भी बहुत ही बढ़ी आती है जर हाई फ्लेम पर मसालों को पकाते हैं तो मसाले जो हैं जल जाते हैं तब मसालों कि बहुत ही बड़ी आसी स्मेर जो है आने लग गई है तो यहां पर मैं डालने वाली हूं इसमें प्रटे हुए आम जिसको अम्वियां भी बोलते हैं उपर डाल देती हूं डाल कर यह से मिक्स करेंगे अब यहीं पर मैं डाल रहें इसमें थोड़ा सा नमक यह मैंने स्पेद वाला नमक यूज किया है क्योंकि इसमें अभी हम चाट मसाला और ब्लैक नमक यूज करेंगे दूसी साथ से इसमें मैंने एट चुटकी जो है स्पेद वाला नमक में यूज किया है तो यहां पर कलर के लिए इसमें में डाल रहे हूं यह राट वाला फूड कलर है अगर आपके पार किश्मीरी लाल मुचो तो वह भी यूज कर सकते हैं इसमें बहुत बढ़ी आता है यहां पर डाल नहीं हमें पानी यह मैंने एक कप पानी लिया है अगर मुझे जुरूरत पड़ी तो मैं और पानी इसमें एड़ करूँगी अगर पानी हमें और चाहिए तो डाल देंगे गैस का फ्लेम इनने अब हाई किया है , तो हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे जिससे हम यह मैं हमारी पक जाएंगे अच्छे से पानी मुझे थोड़ा सा भी कम लग रहा है मैं थोड़ा सा पानी ने डाल डेती हूं तो यहां पर आधा कप सट पानी हमरी इसमें जाल रही हू पानी डालकर इसे एक बार पिरक्ति मिख्ज करें यूँठ में यह पर-अभी िईट्सो ग्राम ग्रूड यूज करूंगी अगर मुझे मीठा कम लगा अम फो ग्रूड आज मैं तो गुड़ करूंगी तो गुड़ को समेख से मिक्स होने जेते हैं। गुड़ हमार inflam stress hope ऐसमें डाल धीया है। को अबिए पांच मिन्त हो गए हैं धक्कन हटाकर एक बार मुझे कर लेते हैं तो मियंगे अच्छे से हैं बॉइल आ गया है लेकिन अब इसाथे पर की नहीं थोड़ी सी से अभी हम इवे पकाना है तो यहां पर इसमें फोड़ी से-से मसाले ङुख हैं मे Parliament हैं कि यहांपर है डाल रही हुन आधा चमच भूना हुआ जीरा के आधा साथमाच लिए है मैंने यां पर गरम असला आधा चमच लिए है मैंने चाट मसाला ам और यही लिया है आधा सुछ काला नमक द looked तक मैंने आपको पहले बताया था चाट मसाले में भी नमक रहता है और काला नमक में इसमें आड़ करना है तो उसी हिसाब से आप पहले नमक में कमी यूज करें तब इसे हम पकने देते हैं यह देखे जैसे जैसे गुड़ हमारा मैल्ट अच्छे से हो गया है मैल्ट जैकिन दीरे धीरे से जो है गाड़ी हो जाएगी और अमिया भी हमारी अच्छे से सोफ्ट हो जाएंगे तो इसे मिक्स करके कि दिए इस तरह से ढखकर पका लेते हैं पांच मिनट अब आप इसका ढखकन अठाकर चक करेंगे जास का फ्लेम यां पर लो करते हैं तो अभी इसका ढखकन हटाकर एक बार देख लेते हैं है अब अब आए हमारी तो हो गोई आपको एक तरह से देखती के सटरहसे इसको देख लेते हैं अब हैं फोड़ी से कच्छी हैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है अब आपको अब और पकाना है यहां पर हम मिर्था भी जो है चैक कर लेते हैं अगर हमें कम लगा तो हम इसमें साथ ही गुड़ जो है एड़ कर देंगे तो यहां पर मीठा जो है हमें थोड़ा सा कम लगा तो मैं इसमें और थोड़ा सा गुड़ जो है एड़ कर देंगे जैसे मैंने बताया था कि मैंने गेट सो गुड़ लिया है तो यह गेट सो गुड हो जाएगी जो आपको अलग-अलग पानी दिख रहा है जब गुड़े समेज मेल्ट होगा तो यह काफी जादा थिक हो जाएगी और अम्बियां भी हमारी सोप्त हो जाएंगी तो इसे यहां पर ग्यास का फ्लेमा फाई ही रखें इसे चलाते हुए पकाएंगे तो यहां पर जो मैंने गुड़ेड किया था वह अच्छे से मेल्ट हो गया है तो आम भी जो है हमारे अम्मियां जिसको बोलते हैं देखें यह भी पक गई है अच्छे से सोफ्ट हो गई है तो इससे थोड़ा सा भी इससे और पकाना है जादा ह आम में नहीं पकाना है गयासका फ्लेम ने हाई ही रखा अधा जैसा मैंने आपको बताया कि इसे खुला छोड़कर ही पकाना है तो अभी आपको थोड़ी सी पतली लग रही होगी लेकिन जब भी ठंडी हो जाएगी तो घूड हमारा जैसे यह दाल थे ठंड़ा होता है तो लगती है और खाने में बहुत ही जादा डिलिशियोज होती है तो आप इस रेश्पी को घर पर जूर ट्राइक करें वीडियो गर अच्छी लगे तो लाइक का बदल प्रेस करें साथ ही अगर आप नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब को ना भूलें